गाइस फाइनली मैं वापस आ चुका हूँ noob to pro के एक और एपिसोड के साथ। और आप लोग जानते हैं चैनल पर टूर्नामेंट चल रहा है, जिसकी वजह से noob to pro की जो वीडियोज़ हैं वो थोड़ा सा लेट हो रही है। तो आप लोग वेट कर लीजिए, जैसे ही टूर्नामेंट एंड होगा हम अपनी पुरानी रूटीन पर दोबारा आ जाएंगे। बाकी यहाँ पर गाइस जैसा कि आप लोग जानते हैं गेम के अंदर कितने सारे न्यू इवेंट्स चल रहे हैं। चेस्ट एक्स्ट्रावागंजा वाला इवेंट चल रहा है गेम के अंदर, प्लस कलेक्टर्स जर्नी वाला इवेंट भी चल रहा है। और इसके अलावा गाइज हमारे पास जो है ना वो carrom ट्रायल्स वाला इवेंट भी है और जो जैकपॉट ऑफ द मंथ है यहाँ पर से अभी तक हमने फ्रेम भी नहीं निकाला। तो ये सारे इवेंट्स को आज की इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। सबसे पहले गाइज हम लोग carrom ट्रायल्स वाले इवेंट को कंप्लीट कर लेते हैं। गाइज अगर आप लोगों को नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, हमने एक न्यू सीरीज स्टार्ट कर रखी है जिसका नाम है noob to pro. Part one के अंदर हमने एक न्यू आईडी बनाई थी और हर पार्ट के अंदर हम इस आईडी के अंदर प्रोग्रेस करते हैं, इवेंट्स कंप्लीट करते हैं, ऑफर्स परचेस करते हैं, गेम प्ले करते हैं, वो भी फेयर। और इस आईडी को एक प्रो आईडी बनाना मेरा मकसद है और इस सीरीज़ को स्टार्ट करने का भी यही मकसद है, ताकि आप लोग को बता सकूँ कि आज के टाइम पर भी भाई आप फेयर खेल कर एक न्यू आईडी को, एक नूब आईडी को प्रो आईडी कैसे बना सकते हैं। तो गाइज अगर आपने ये सीरीज़ नहीं देखी तो भाई शुरू से जाकर पार्ट वन से ये सीरीज़ देखना और हर पार्ट के ऊपर अगर आप कमेंट करोगे तो आपको मौका मिलेगा ये वाली आईडी बिल्कुल फ्री के अंदर हासिल करने का, क्योंकि इस आईडी के अंदर अभी तक बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने अनलॉक कर ली हैं। दो लेजेंडरी स्ट्राइकर्स भी हैं जिनमें से एक मैक्स है और एक हमने ऑफर्स में से परचेज किया था। और जितने भी इवेंट्स आते हैं सारे इवेंट्स भी हम इस आईडी के अंदर कलेक्ट करते हैं, तो बहुत सारे परमानेंट रिवॉर्ड्स हैं। दो सीजन के carrom पास भी हम लोग परचेज कर चुके हैं। बाकी यहाँ पर गाइज जो carrom ट्रायल्स वाला इवेंट है वो मैंने कंप्लीट कर लिया है। इस इवेंट के रिवॉर्ड्स को अभी कलेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर गाइज जो हम बॉक्सेस ओपन कर रहे हैं ना, इससे हमारा चेस्ट एक्स्ट्रावागंजा वाला इवेंट भी कंप्लीट हो रहा है। प्लस अगर हमारे पास कोई नया स्ट्राइकर और पक अनलॉक हो जाता है तो हमारे पास कलेक्टर्स जर्नी के अंदर भी हमें पॉइंट्स मिल जाएंगे। और जैकपॉट के हमें टिकट्स भी मिल रहे हैं, क्योंकि जैकपॉट में से हमने फ्रेम भी निकालना है आगे चलकर। स्ट्राइकर के पीसेस तो हमने पहले ही निकाल लिए थे जब लेजेंडरी स्ट्राइकर को हमने मैक्स किया था, वो भी बिल्कुल फ्री के अंदर। बाकी यहाँ पर से गाइज अभी हमारे पास जो है वो लास्ट बॉक्स रह गया है carrom ट्रायल्स वाला, इसको भी ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास कोई नया स्ट्राइकर तो अनलॉक नहीं हो पाया। तो अभी गाइज हम लोग क्या करेंगे कि जो कलेक्टर्स जर्नी वाला इवेंट है इसको कंप्लीट करने का ट्राई करते हैं। और यहाँ पर मेरे पास काफ़ी सारे स्ट्राइकर्स हैं जो कि अपग्रेड में पड़े हुए हैं। मैं इनको फिलहाल अपग्रेड नहीं कर रहा क्योंकि इस आईडी के अंदर ज़्यादा कॉइन्स नहीं है। अगर मैं सारे स्ट्राइकर्स को अपग्रेड कर लूँ तो मेरे पास दो तीन नई पावर्स तो अनलॉक हो जाएंगी, लेकिन फिर इस आईडी के अंदर गेम प्ले करने के लिए कॉइन्स ही नहीं बचेंगे। क्योंकि गाइज मैं चाहूँ तो इस आईडी के अंदर एक ही दिन के अंदर दो तीन मिलियन कॉइन्स ट्रांसफर भी कर सकता हूँ, लेकिन अगर हम कॉइन्स ट्रांसफर करेंगे तो भाई फिर noob to pro का आएगा। हमने ये सीरीज़ किस लिए स्टार्ट की थी? कॉइन्स ट्रांसफ़र करने के लिए नहीं भाई, हमने सीरीज़ स्टार्ट की थी कि भाई किस तरीके से कुछ भी मतलब ट्रांसफ़र चीटिंग किए बगैर हम लोग जो है ना इस आईडी को कैसे प्रो आईडी बना सकते हैं। बाकी यहाँ पर मैंने बहुत सारे इवेंट्स इस सीज़न कंप्लीट किए तो मेरे पास सत्रह टिकट्स भी पड़े हुए हैं। तो इन टिकट्स को यूज़ करते हुए गाइज मैं जैकपॉट के ऊपर स्पिन कर रहा हूँ। और यहाँ पर गाइज मुझे जो है ना दो तीन फ़ायदे होंगे। पहला फ़ायदा तो ये हो रहा है कि मेरा जो चेस्ट एक्स्ट्रावागंजा वाला इवेंट है वो कंप्लीट हो रहा है, क्योंकि किसी भी टाइप के आप चेस्ट ओपन करेंगे तो वो इवेंट कंप्लीट होता है।
प्लस यहाँ पर गाइज अगर कोई भी स्ट्राइकर और बक नया अनलॉक हो जाता है तो कलेक्टर्स जर्नी वाले इवेंट के अंदर भी मुझे पॉइंट्स मिल जाएंगे। और इसके अलावा गाइज जो तीसरा फ़ायदा हो रहा है वो ये कि भाई मैं यहाँ पर से जो मेरा फ्रेम रहता है मेन रिवॉर्ड वो निकाल सकता हूँ, क्योंकि ये इवेंट भी एंड होने वाला है, तीन चार दिन रहते हैं और यहाँ पर फाइनली फ्रेम भी निकल चुका है। आप लोग भी मेरी वाली ट्रिक यूज़ कर सकते हैं। कोई भी जैकपॉट का इवेंट आता है तो जब उसके अंदर दो तीन दिन रह जाएं लास्ट उसको एंड होने में, तब आप स्पिन करेंगे तो ईजिली दस स्पिन के बारह स्पिन के अंदर जो है ना आपका रिवॉर्ड या फिर उससे भी पहले आप अपना मेन रिवॉर्ड जो है वो निकाल सकते हैं। और इस ट्रिक के ऊपर मैं पहले भी कई वीडियोज़ प्रूफ के साथ अपलोड कर चुका हूँ। बाकी गाइज यहाँ पर जो चेस्ट एक्स्ट्रावेगेंजा वाला इवेंट है ये हमारे पास जो है ना वो कंप्लीट मतलब तकरीबन आधा कंप्लीट हो चुका है। और अभी गाइज मैं यहाँ पर से लकी बॉक्स भी प्ले करने वाला हूँ। लकी बॉक्स गाइज मैं प्ले इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर से हमें जो है ना वो बॉक्सेस मिलेंगे जिनको ओपन करके हम चेस्ट एक्स्ट्रावेगेंजा वाले इवेंट को कंप्लीट करेंगे। और उन बॉक्सेस के अंदर सेम चीज़ अगर कोई स्ट्राइकर अनलॉक हो गया तो कलेक्टर्स जर्नी और लेवल बीस पर गोल्डन शॉट भी मिल सकता है और लेवल थर्टी पर भाई हम सिंगापुर का गोल्डन चेस्ट भी ले सकते हैं, क्योंकि भाई अभी सिंगापुर खेलकर गोल्डन चेस्ट लेना मेरे ख्याल से अभी तो तकरीबन इम्पॉसिबल है। हाँ, अगर आप सिंगापुर का मैच विन भी कर लें तो कोई गारंटी नहीं है कि आपको जो है ना गोल्डन चेस्ट मिलेगा। तो इसलिए गाइज यहाँ पर से हमें फाइनली गोल्डन चेस्ट मिल चुका है। मेरे कुछ जेम्स यहाँ पर से यूज़ हो गए, लेकिन जो चीज़ें मुझे मिली हैं भाई वो ठीक है भाई। गाइज अगर आप लोग को हमारी ये वीडियो पसंद आ रही है तो भाई वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना और साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर सेट करना ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। और इस वीडियो के ऊपर गाइज हमने जो है ना चार सौ लाइक्स का टारगेट रखा है। I hope आप लोग बहुत ही जल्दी कंप्लीट करवा दोगे। बाकी यहाँ पर ये है सिंगापुर का गोल्डन चेस्ट, देखते हैं भाई यहाँ पर आ, चलें एक स्ट्राइकर हमारे पास अनलॉक हो गया और एक और स्ट्राइकर अपग्रेड हो जाना चाहिए, शहनशाह स्ट्राइकर है जो, लेकिन वो भी अपग्रेड नहीं हुआ। तो यहाँ पर गाइस जो चेस्ट एक्स्ट्रावेगेंजा वाला इवेंट है ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। अभी यहाँ पर से गाइस इस इवेंट को भी जो है ना हम लोग अनबॉक्स कर लेते हैं, इसके अंदर जितने भी रिवॉर्ड्स मिले इनको भी कलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर से फ्रेंडजे का सिल्वर चेस्ट मिला है, लेकिन कैंडी स्ट्राइकर अनलॉक नहीं हो पाया। उसके बाद यहाँ पर स्पिन के तीन टिकट्स मिले हैं अगेन से, और यहाँ पर न्यूयॉर्क का हमें गोल्डन चेस्ट मिला है, इसके अंदर गाइस कोई स्ट्राइकर अनलॉक हो सकता है। और यहाँ पर प्राइड स्ट्राइकर सिर्फ एक पीस से रह गया भाई, आ, ये भी अनलॉक होने ही वाला था। चलें कोई बात नहीं, लास्ट में हमें गोल्डन फ्रेंडजे का चेस्ट मिल रहा है, इसको ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर भी हमारे पास कोई स्ट्राइकर अनलॉक नहीं हुआ, लेकिन एक्स्ट्रा कार्ड के लिए हम लोग एक ऐड देखेंगे। और फाइनली यहाँ पर हमारे पास इल्यूजन स्ट्राइकर जो है वो अनलॉक हो चुका है, और इसी की वजह से हमने दो स्ट्राइकर जो अनलॉक किए हैं, हमारे पास जो कलेक्टर जर्नी वाला इवेंट है वो आधा इवेंट, आधे से ज़्यादा इवेंट कंप्लीट हो चुका है। अभी गाइज इसको हम लोग इसको भी अनबॉक्स करना स्टार्ट कर लेते हैं यहाँ पर से, क्योंकि हो सकता है इन बॉक्सेस को ओपन करते हुए अगर हमारे पास कोई स्ट्राइकर वगैरह अनलॉक हो गया तो ये इवेंट जो है वो कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन अभी तक तो हमारे पास कुछ भी अनलॉक नहीं हुआ। तो यहाँ पर से गाइज हमारे पास एक सिल्वर चेस्ट है, इसको भी ओपन कर लेते हैं।
तो यहाँ पर भी हमें स्नाइपर स्ट्राइकर के पीसेस मिले, लेकिन कोई भी स्ट्राइकर अनलॉक नहीं हुआ। लास्ट में हमें ये तीन टिकट्स अगेन से मिल गए। और गाइज यहाँ पर से मैं जो है ना दोबारा से जो स्ट्राइकर्स पड़े हुए हैं उनको अपग्रेड ही करना पड़ेगा कलेक्टर्स जर्नी वाले इवेंट को कंप्लीट करने के लिए। तो यहाँ पर से गाइज आप लोग देख सकते हैं भाई मेरा कलेक्टर्स जर्नी वाला इवेंट भी फाइनली कंप्लीट हो चुका है। दो चेस्ट है यहाँ पर, एक फ्रेंडजे का गोल्डन चेस्ट है, इसको भी ओपन करते हैं और देखते हैं यहाँ पर किस स्ट्राइकर के हमें पीसेस मिलते हैं। चलें स्ट्राइकर तो अनलॉक नहीं हुआ, लेकिन गाइज यहाँ पर हम लोग जो है ना एक्स्ट्रा कार्ड हमने देखा, वहाँ पर भी हमें कुछ खास रिवॉर्ड नहीं मिला। लेकिन लास्ट में हमारे पास है फ्लैशबैक का चेस्ट, जिसके अंदर अभी जो है हमें गारंटेड लेजेंडरी स्ट्राइकर का एक पीस मिलेगा। और यहाँ पर एक स्ट्राइकर भी अनलॉक हो गया। और लास्ट में गाइज हमें अबीर स्ट्राइकर का एक पीस मिला। गाइज जिन लोगों को नहीं पता मैं बता दूं भाई, एक न्यू अपडेट आई है जिसके बाद जो है ये जो फ्लैशबैक है इसके अंदर आपको गारंटीड जो है ना लेजेंडरी स्ट्राइकर का एक पीस मिलेगा लास्ट में। वो किसी भी लेजेंडरी स्ट्राइकर का मिल सकता है जो इवेंट के अंदर आया होगा। तो यहाँ पर से गाइज जो न्यू फ्रेम हमने अभी निकाला है जैकपॉट में से, वो मैंने यूज़ कर लिया और सोचा आपको एक गेम प्ले भी करके दिखा देता हूँ। और अगेन से मैं आपको बोल रहा हूँ यार, वीडियो अगर आप लोग को अच्छी लगी है तो भाई वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। और ये आईडी बिल्कुल फ्री के अंदर विन करना चाहते हो तो गिव अवे में पार्टिसिपेट कर लेना। मतलब जितनी भी इस सीरीज़ की वीडियोज़ है सबके नीचे आपने कॉमेंट करना है और आप गिव अवे में पार्टिसिपेट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे ओपोनेंट ने फाइनली जो चांस है वो हमें दे दिया और हम पूरा इस गेम को फिनिश करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर से मैं टॉप राइट के अंदर खेलता हूँ और अभी गाइज यहाँ पर से अगेन से मैं टॉप राइट में खेलूंगा तो ये वाले पक्स चलें दो पोर्ट हो गए। और अभी मैं बॉटम लेफ्ट के अंदर खेलूंगा तो टॉप वाले जो पक्स हैं वो भी ओपन हो जाएंगे। तो यहाँ पर से गाइज मेरी एक नीचे वाली पक जो है वो थोड़ा सा ओपन है, उसको मैं खेलने की ट्राई करूँगा, लेकिन आ, कोई भी मुझे ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ इस शॉट से। लेकिन अभी गाइज मैं टॉप लेफ्ट के लिए जो है वो कनेक्शन शॉट खेल सकता हूँ, अगर मेरा स्ट्राइकर जो है टच नहीं हुआ तो ये शॉट जो है ना वो मैं हिट कर सकता हूँ। तो इसको टॉप लेफ्ट में चलें, बहुत ही कमाल की शॉट थी और दो पक्स रह गए इनको ईजिली गाइज ये वाला मैच मैं फिनिश कर चुका हूँ। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी भाई Comments करके लाजमी से बताना है। बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।